घर में अमीरी लाने के लिए रोजाना करें यह 30 काम, घर में आती है खुशहाली। कई बार लाख कोशिशों के बाद भी घर में बरकत नहीं होती है, अधिक मेहनत करने के बाद भी सफलता हासिल नहीं होती है और धन की बढ़ोतरी नहीं होती है। हर व्यक्ति धनवान बनना चाहता है और हर किसी की इच्छा होती है कि उसके पास इतना पैसा हो कि वह अपनी हर मनोकामना आसानी से पूरी कर सके। लेकिन मेहनत के अलावा हर इच्छा या अभिलाष से एक सकारात्मक ऊर्जा जुड़ी हुई होती है, जैसे घर की छोटी छोटी चीज भी इनसे जुड़ी हुई होती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार कुछ ऐसे उपाय हैं जिन्हें अपनाने से आप अपने जीवन में सकारात्मक ऊर्जा ला सकते हैं। इस सकारात्मक ऊर्जा से सिर्फ आप धन संपदा से संपन्न होंगे, बल्कि आपके जीवन में खुशहाली आएगी। तो चलिए जानते हैं ऐसे ही कुछ vastu उपाय के बारे में जिनकी वजह से आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार बढ़ जाएगा। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि माता रानी का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और comment बॉक्स में जय माता लक्ष्मी जरूर लिखें। नंबर 1, भोजन की थाली को हमेशा पाट चढ़ाएं। मतलब भोजन की थाली को चौक या टेबल पर सम्मान के साथ रखें, उसके बाद ही भोजन ग्रहण करें। नंबर 2, खाने की थाली को कभी भी एक हाथ से ना पकड़े, ऐसा करने से खाना प्रेत योनि में चला जाता है। नंबर 3, भोजन करने के बाद थाली में ही हाथ न धोए, ऐसा करना माता अन्नपूर्णा का अपमान माना जाता है। नंबर 4, कभी भी ब्रह्मा मुहूर्त या संध्या काल को झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। नंबर 5, झाड़ू को ऐसी जगह रखें जहां किसी अतिथि की नजर ना पहुंचे, झाड़ू को पलंग के नीचे ना रखें। नंबर 6, घर की स्त्री का सम्मान करें। नंबर 7, दक्षिण दिशा में पैर करके न सोए। नंबर 8, शर्ट और पेंट की जेब फटी हो तो उसे ठीक करवाएं। नंबर 9, बटुए या रुपए को पेंट की पीछे वाली जेब में ना रखें। नंबर 10, किसी भी प्रकार का नशा ना करें। नंबर 11, झूठ बोलते रहने से बरकत जाती रहती है, झूठ बोलने से बचे। नंबर 12, दांतों को अच्छे से साफ और चमकदार बनाए रखें। नंबर 13, बार बार थूकने या खांसने की आदत को बदले। नंबर 14, घर में हर कहीं गंदगी फैलाने का कार्य ना करें। नंबर 15, नाखून और बाल बढ़ाकर ना रखें। नंबर 16, प्रतिदिन शरीर के सभी छिद्रों को 3 वक्त जल से धोएं, सुबह, शाम और रात्रि। नंबर 17, किसी देवी देवता की एक से ज्यादा मूर्ति या तस्वीर ना रखें। नंबर 18, पूजा घर के अलावा देवी या देवता की मूर्ति या चित्र घर के अन्य किसी हिस्से में ना लगाएं। नंबर 19, किसी भी देवता की 2 तस्वीरें ऐसे ना लगाएं कि उनका मुंह आमने सामने हो। देवी देवताओं की तस्वीर कभी नैऋत्य कोण में ना लगाएं, वरना कोर्ट कचहरी के मामलों में फंसने की पूरी आशंका रहती है।
नंबर 20, तिजोरी में हल्दी की कुछ गांठ एक पीले वस्त्र में बांध कर रखें, साथ में कुछ कौड़ियां और चांदी तांबे आदि के सिक्के भी रखें। कुछ चावल पीले करके तिजोरी में रखें। नंबर 21, तिजोरी में इत्र की शीशी, चंदन की बत्ती या अगरबत्ती का पैकेट भी रख सकते हैं, जिससे उसमें सुगंध बनी रहेगी। नंबर 22, घर में देवी देवताओं पर चढ़ाए गए फूल या हार के सूख जाने पर भी उन्हें घर में रखना लाभकारी होता है। नंबर 23, प्रतिदिन सुबह और शाम को कपूर जलाए। घर के किसी स्थान पर vastu dosh हो तो वहां कपूर की एक डल्ला बिना जलाए रख दे। कर्पूर अति सुगंधित पदार्थ होता है तथा इसके दहन से वातावरण सुगंधित हो जाता है। कपूर जलाने से दोष व पितृ दोष का शमन होता है। नंबर 24, अगर पर्याप्त पैसा कमाने के बाद भी धन संचय नहीं हो रहा हो तो काले कुत्ते को प्रत्येक शनिवार को कड़वे तेल यानी सरसों के तेल से चुपड़ी रोटी खिलाएं। नंबर 25, शाम के समय सोना, पढ़ना और भोजन करना निषिद्ध है। सोने से पूर्व पैरों को ठंडे पानी से धोना चाहिए, किंतु गीले पैर नहीं सोना चाहिए, इससे धन का नाश होता है। नंबर 26, घर में या वॉशरूम में कहीं भी मकड़ी का जाला ना बनने दें। नंबर 27, घर में कहीं भी कचरा या मैला जमा ना होने दें। नंबर 28, रात में चावल, दही और सत का सेवन करने से लक्ष्मी का निरादर होता है। सत समृद्धि चाहने वालों को तथा जिन व्यक्तियों को आर्थिक कष्ट रहते हो उन्हें इनका सेवन रात के भोजन में नहीं करना चाहिए। नंबर 29, भोजन सदैव पूर्व या उत्तर की ओर मुख करके करना चाहिए। संभव हो तो रसोई घर में ही बैठकर भोजन करें, इससे राहु शांत होता है। जूते पहने हुए कभी भोजन नहीं करना चाहिए। नंबर 30, सुबह कुल्ला किए बिना पानी या चाय ना पिए। झूठे हाथों से या पैरों से कभी ब्राह्मण तथा अग्नि का स्पर्श ना करें। नंबर 31, रात्रि में भोजन के झूठे बर्तन घर में ना रखें। भोजन करने से पूर्व देवताओं का आह्वान जरूर करें। भोजन करते वक्त वार्तालाप या क्रोध ना करें। परिवार के सदस्यों के साथ बैठकर भोजन करें। भोजन करते वक्त अजीब सी आवाजें ना निकालें। नंबर 32, नल से पानी का टपकना आर्थिक क्षति का संकेत है। टपकते नल को जल्द से जल्द ठीक करवाएं। नंबर 33, घर में किसी भी बर्तन से पानी रिस रहा हो तो उसे भी ठीक करवाएं। नंबर 34, छत पर रखी पानी की टंकी से पानी बहता हो तो उसे भी ठीक करवाएं। नंबर 35, छप्पर पर बांस ना रखें और किसी भी प्रकार की अनुपयोगी वस्तुएं भी ना रखें। नंबर 36, बुधवार के दिन एक सफेद कपड़े का झंडा ले और फिर इसे पीपल के पेड़ पर लगाएं। नंबर 37, शुक्रवार के दिन महालक्ष्मी के मंदिर में जाकर 9 बत्तियां का घी का दीपक जलाएं। नंबर 38, हर गुरुवार को तुलसी के पौधे को दूध चढ़ाएं, इससे आर्थिक स्थिति में तेजी से सुधार होता है। नंबर 39, आपको कभी भी पलंग के नीचे जूते चप्पल नहीं रखनी चाहिए, इससे माता लक्ष्मी की कृपा आप पर नहीं बरसती और आपको आर्थिक तंगी हो सकती है।
जूत चप्पल हमेशा दरवाजे से दूर ही रखें, हो सके तो जूते चप्पल को हमेशा शू रैंक में ही रखें। नंबर 40, कई लोगों की आदत होती है कि गर्मियों के जाने के बाद पुराने मटके को छत के ऊपर उल्टा करके रख देते हैं। vastu के अनुसार ऐसा करने से भाग्य आपसे रूठ जाता है। छत के ऊपर उल्टा मटका कभी नहीं रखना चाहिए। नंबर 41, कई लोगों की आदत होती है कि वे दरवाजे के पीछे खूंटी लगवाकर इसके ऊपर कपड़े लटका देते हैं। आपको यह काम करने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर नहीं रहती और आप हमेशा पैसों की कमी से जूझते रहते हैं। नंबर 42, घर में काले कत्थई जामुनी और बैंगनी रंग का इस्तेमाल ना करें, चाहे चादर पर्दे या हो दीवारों का रंग। नंबर 43, घर में सीढ़ियों को पूर्व से पश्चिम या उत्तर से दक्षिण की ओर ही बनवाएं, कभी भी उत्तर पूर्व में सीढ़ियां ना बनवाएं। नंबर 44, घर में फर्श, दीवार या छत पर दरार ना पड़ने दें, अगर ऐसा हो तो उन्हें तुरंत भरवा दें। घर में दरारों का होना अशुभ माना जाता है। यह तमाम जानकारी जन रुचि को ध्यान में रखकर दी जा रही है। ज्योतिष और धर्म के उपाय और सलाहों को अपनी आस्था और विश्वास पर आजमाएं। वीडियो का उद्देश्य मात्र आपको बेहतर सलाह देना है। इस संदर्भ में हम किसी प्रकार का कोई दावा नहीं करते हैं। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें comment करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो comment बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें। माता लक्ष्मी आप पर सदैव अपनी कृपा बनाए रखें। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।